हेलो दोस्तों, आज हम स्टडी करेंगे fluid mechanics. Fluid mechanics में सबसे पहले पढ़ते हैं fluid के बारे में। अब fluid क्या होता है? Fluid आपका वो सब्सटेंस है जो फ्लो कर सकता है, जरूरी नहीं कि हमेशा फ्लो करे, जो फ्लो कर सकता है वो fluid है। जैसे लिक्विड्स आपके फ्लो कर सकते हैं, सारे के सारे जितने भी लिक्विड है, चाहे आप उसमें वाटर ले लो, चाहे ऑयल्स ले लो, चाहे अल्कोहल ले लो, चाहे केरोसिन ले लो, कुछ भी ले लो, सारे के सारे जितने लिक्विड है वो सारे के सारे फ्लो कर सकते हैं। तो लिक्विड्स आपके फ्लो कर सकते हैं, गैसेस भी फ्लो कर सकती है, वेपर्स भी फ्लो कर सकते हैं। तो ये तीनों आपके एग्जाम्पल आएंगे fluid में। अब क्या हमेशा फ्लो करता है? एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं कि सपोज करो एक गिलास में पानी है, तो उस टाइम पे वो फ्लो नहीं कर रहा है, गिलास में है पानी रखा हुआ है। फिर क्या करो, अगर आप गिलास को उल्टा कर देते हैं तो वो फ्लो करना स्टार्ट कर देता है। उल्टा करने के बाद फ्लो क्यों हुआ? क्योंकि उसके ऊपर shear force act हो गया। शियर फोर्स कैसे लगा? शियर फोर्स लगा ग्रेविटी की वजह से, अर्थ की ग्रेविटी की वजह से नेचुरल फोर्स एक्ट किया उसके ऊपर शियर फोर्स की तरह। तो shear force act करने पे जो सब्सटेंस फ्लो कर सकता है उसे कहते हैं fluid. अब लिखते हैं इसकी definition. Fluid is a substance which can flow when shear force act on it. जब इसके ऊपर shear force लगेगा तब वो सब्सटेंस जो फ्लो कर सकता है उसे कहेंगे हम fluid. फ्लो कर सकता है, जरूरी नहीं कि हमेशा फ्लो करे, ठीक है। और shear force की वैल्यू आपकी कितनी भी छोटी हो, कितना भी स्मॉल shear force हो, उस टाइम पे भी जो कैपेसिटी होती है fluid की वो फ्लो करने की होती है, यानी कि फ्लो कर सकता है उस टाइम पे भी। इसके एग्जाम्पल्स हमने डिस्कस किए थे। एग्जाम्पल्स क्या क्या थे? Liquids, gases and vapours. But fluid mechanics में हम मेनली लिक्विड के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि गैसेस एंड वेपर्स के बारे में थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा जाता है। तो fluid जन, fluid यहां पर जो पढ़ेंगे जनरली लिक्विड्स के बारे में ही पढ़ेंगे। तो फिर से उस एग्जाम्पल के ऊपर हम आ जाते हैं। जब पानी आप, पानी आपका ग्लास के अंदर था, उस टाइम पे फ्लो नहीं कर रहा था, उस टाइम पे उस fluid को बोलेंगे हम स्टैटिक fluid. उस टाइम पे पानी आपका किस कंडीशन में है? स्टैटिक कंडीशन में। तो जब स्टैटिक कंडीशन में होता है तब कोई shear force act नहीं कर रहा होता है। तो हम यहां पर एक लाइन नोट करके एक लाइन लिख सकते हैं, for static fluid there is no shear force. उस टाइम पर कोई shear force act नहीं कर रहा होता है। इस सब्जेक्ट को अच्छे से स्टार्ट करने से पहले इसकी हम कुछ बेसिक्स पढ़ लेते हैं। बेसिक्स fluid mechanics का बेसिक्स में क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले पढ़ेंगे properties, properties, properties of fluid, fluid की प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज का मतलब क्या होता है? प्रॉपर्टीज का मतलब होता है करेक्टरिस्टिक्स। अगर प्रॉपर्टीज fluid की है तो करेक्टरिस्टिक्स भी किसकी होंगी? fluid की। Characteristics of fluid. अब इसका मतलब क्या है? हिंदी में आपको पता है करेक्टरिस्टिक्स को कहते हैं विशेषताएं। अब इसको समझते हैं थोड़ा सा अच्छे से, एक एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज करो हमें ह्यूमन बीइंग को डिफाइन करना है, तो ह्यूमन बीइंग को कैसे डिफाइन करेंगे कि ह्यूमन बीइंग जो होता है उसकी दो आंखें होती है, एक नाक होती है, दो कान होते हैं, दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं। तो इस टाइप से ये जो चीजें होगी ये डिफाइन की हमने, ये क्या है, एक ह्यूमन बीइंग की विशेषताएं हैं। ऐसे ही जब fluid को डिफाइन करेंगे तो fluid की विशेषताएं क्या होगी कि fluid का मास कितना है, fluid का वॉल्यूम कितना है, fluid की density कितनी है, fluid की ग्रेविटी कितनी, स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी है। तो ये सब चीजें होगी fluid की करेक्टरिस्टिक्स, इन्हीं को कहते हैं विशेषताएं। अब इन करेक्टरिस्टिक्स को हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो प्रॉपर्टीज में सबसे पहले पढ़ेंगे density या फिर मास density के बारे में। density आपको पता है, density को डिफाइन करते हैं हम रो से। density जो होती है वो होती है mass of fluid to the volume of fluid का ratio. It is the ratio of mass of fluid to the volume of fluid. आपको पता है इसकी यूनिट क्या होगी? देखो मास को लिखते हैं केजी में, वॉल्यूम को लिखते हैं मीटर क्यूब में। यूनिट होगी केजी पर मीटर क्यूब। डायमेंशनल फॉर्मूले है वो भी साथ के साथ पढ़ते जाएंगे। मास को लिखेंगे एम से, केजी की पावर वन है, और मीटर क्यूब, मीटर क्यूब मतलब लेंथ, नीचे आएगा लेंथ की पावर थ्री। या तो आप इसको ऐसे लिख लो, बट इसको लेंथ को नीचे नहीं, हमें ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा, तो हमें लिखना पड़ेगा m की पावर वन, एल की पावर माइनस थ्री और टी की पावर तीन। बेसिक होते हैं हमारे mass, length and time. Time यहां पर कोई यूनिट नहीं है, सेकंड नहीं है यूनिट में, टाइम की पावर जीरो। या तो आप इसको जीरो लिख लो, अगर इस टाइम को लिखो या ना लिखो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप इसको एम एल माइनस थ्री ऐसे भी लिख सकते हैं। और एम की पावर वन है, अगर लिखोगे तो भी ये ठीक है, अगर नहीं लिखोगे तो भी अंडरस्टूड सी बात है कि एम की पावर वन है, ठीक है। तो ये होगी इसकी डायमेंशन। अब जो भी प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे, जैसे हमने density पढ़ रहे हैं, तो जो वाटर है इसकी वैल्यू क्या होती है density की वाटर की, तो वो जरूर पढ़ेंगे। वाटर जो है सबसे ज्यादा यूज होने वाला, मोस्ट कॉमन इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में यूज होने वाला fluid है, तो वाटर की तो एटलीस्ट हमें प्रॉपर्टीज की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो density जो होती है वाटर की, वो होती है 1000 केजी पर मीटर क्यूब। ये आपको क्वेश्चन में गिवन हो या नहीं गिवन हो, आपको ये वैल्यू याद रखनी है। अगर गिवन है तो वो वैल्यू यूज करेंगे, अगर नहीं गिवन है तो अंडरस्टूड सी बात है कि इसको 1000 हम लेके चलेंगे। अब इसके बाद आते हैं density जो है, density किस वजह से चेंज हो सकती है, density को अफेक्ट करने वाले पैरामीटर कौन-कौन से हैं। देखो density को दो पैरामीटर अफेक्ट कर सकते हैं, या तो टेम्परेचर या फिर प्रेशर। अब कैसे, सपोज करते हैं हमने ले लिया मास, ले लिया यहां पर वन केजी, वन केजी मास ले लिया, इसको हीट कर रहे हैं। हीट करने का मतलब इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं। हीट करने का मतलब क्या है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं। तो क्या होगा, आपने क्लोज सिस्टम ले लिया, क्लोज सिस्टम का मतलब क्या है, यहां से मास बाहर नहीं जा रहा है। लेकिन जैसे हीट करेंगे fluid को, जैसे ही हीट करेंगे इसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा, एक्सपेंड होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको पता है वॉल्यूम क्या होगा इसका, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा। अगर वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो density पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखो मास पर यूनिट वॉल्यूम होती है, मास आपका कांस्टेंट है, मास तो वन केजी है, मास चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन टेम्परेचर बढ़ाने के साथ साथ वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। और वॉल्यूम क्या है, डिनोमिनेटर में है, वॉल्यूम डिनोमिनेटर में है। अगर वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, डिनोमिनेटर सॉरी वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, अगर डिनोमिनेटर में कोई वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो ओवरऑल वैल्यू जो होती है वो आपकी क्या होगी, डिक्रीज होगी। ऑपोजिट इफेक्ट पड़ेगा ओवरऑल वैल्यू पे, यानी कि density आपकी डिक्रीज होगी। तो हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर अगर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर अगर इंक्रीज करते हैं, अपसाइड में एरो का मतलब है इंक्रीज करना, with increase in temperature density of fluid will decrease. Density क्या होगी, डिक्रीज होगी। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं प्रेशर का इफेक्ट क्या होगा। अब प्रेशर के लिए भी हम क्या करेंगे, एक वन केजी वैसे ही सेम वन केजी मास ले लेते हैं। अब इसको क्या कर रहे हैं, कंप्रेस कर रहे हैं, प्रेशर इंक्रीज कर रहे हैं इसके ऊपर। प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो इसको कंप्रेस कर रहे हैं, कंप्रेस करेंगे इसका मतलब क्या होगा, इसका वॉल्यूम डिक्रीज होगा। और इस फॉर्मूले से ही rho is equal to mass per unit volume. आपने जैसे ही प्रेशर इंक्रीज किया, इसके ऊपर प्रेशर बढ़ाया, वॉल्यूम इसका डिक्रीज हो जाएगा, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। और वॉल्यूम डिनोमिनेटर में है तो इसका ओवरऑल क्वांटिटी के ऊपर इफेक्ट क्या पड़ेगा, ऑपोजिट पड़ेगा, यानी कि ओवरऑल क्वांटिटी इंक्रीज करेगी। और ये ओवरऑल क्वांटिटी किसके इक्वल है, density के इक्वल। तो यानी कि जैसे ही प्रेशर इंक्रीज करेंगे, अगर हम प्रेशर इंक्रीज कर रहे हैं तो इसका मतलब density भी इंक्रीज होगी। ठीक है, प्रेशर इंक्रीज कर रहे हैं तो density भी इंक्रीज होगी। तो ये था density के बारे में। इसके बाद पढ़ेंगे हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी। तो दोस्तों अब पढ़ते हैं सेकंड प्रॉपर्टी के बारे में, जिसको specific weight या weight density भी बोल देते हैं। अब जैसे मास density था पहले, ऐसे ही ये weight density है। तो weight density क्या होगा? It is the ratio of weight of the fluid to the volume of the fluid. ये किस किस का रेशियो होगा? वेट का एंड वॉल्यूम का। अब वेट को किसमें लिखते हैं हम? वेट को लिखते हैं न्यूटन में। वेट की यूनिट हुई न्यूटन और वॉल्यूम की यूनिट हुई मीटर क्यूब। तो इसकी यूनिट हुई न्यूटन पर मीटर क्यूब। अब इसको बेसिक यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें। डायमेंशन फॉर्मूले में लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा? बेसिक यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो बेसिक यूनिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे? देखो, फोर्स जो होता है वो होता है न्यूटन में, आपको पता होगा। वेट भी एक टाइप का फोर्स ही होता है, फोर्स न्यूटन में होता है। और फोर्स की वैल्यू क्या होती है? फोर्स को कैसे लिखते हैं? फोर्स होता है mass into acceleration. Mass into acceleration. Mass को किसमें लिखते हैं? केजी में। और एक्सेलरेशन को किसमें लिखते हैं? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो मास केजी में, acceleration metre per second square में, यानी कि न्यूटन को हम क्या लिख सकते हैं? KG metre per second square. ये हुआ न्यूटन को। अब न्यूटन को यहां पर किससे रिप्लेस कर देते हैं? न्यूटन को लिख लेते हैं केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। लेकिन ये मीटर क्यूब पहले ही यहां से ये आ गया मीटर क्यूब। अब एक देखो यहां पे एक मीटर है, एक मीटर से ये मीटर क्यूब की जगह मीटर स्क्वायर बचेगा, तो आपके पास क्या बचा? केजी, नीचे बचा metre square second per second square. यानी कि इसकी यूनिट को या तो आप लिखो न्यूटन पर मीटर क्यूब में या लिखो केजी पर मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, अब यहां से डायमेंशन फॉर्मूला लिखना बहुत इजी है। देखो केजी मतलब मास, मास को एम, एम की पावर कितनी है? वन। फिर लेंथ, लेंथ की पावर कितनी है? लेंथ की पावर दो है, लेकिन नीचे है डिनोमिनेटर में, तो ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस टू। और टाइम सेकंड की पावर, सेकंड की पावर भी दो है लेकिन डिनोमिनेटर में है, तो टी की पावर भी माइनस टू। तो ये हुआ इसका डायमेंशनल फॉर्मूला। इसको वन को लिखो या ना लिखो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर हम इसको हटा भी देते हैं तो कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। M L minus two T minus two इसका डायमेंशन फॉर्मूला हुआ। अब थोड़ा और पढ़ते हैं इसके बारे में। specific weight जो होता है वो आपने अभी देखा, weight per unit volume. Weight को क्या लिख सकते हैं? वेट होता है एम जी। वेट को हमने पढ़ा है क्या होता है? एम जी और नीचे वॉल्यूम। अब जस्ट इससे पहले वाली प्रॉपर्टी में हमने पढ़ा था कि मास पर यूनिट क्या होता है, density. तो इसको लिख सकते हैं हम रो और, और क्या बचा, जी। तो यानी कि W को, specific weight को आप रो इंटू जी भी लिख सकते हैं। तो वेट हो, specific weight हो गया रो जी। वाटर के लिए इसकी वैल्यू क्या होगी, W ऑफ वाटर। देखो रो की वैल्यू वाटर के लिए आपको पता है, अभी बताई थी थोड़ी देर पहले ही, 1000। और जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.81। जी की वैल्यू हम क्या लेते हैं, 9.81। तो ये हो गया आपके पास 9810 न्यूटन पर मीटर क्यूब। ये हुई इसकी specific weight की वाटर के लिए वैल्यू। तो जब भी वाटर का specific weight कहीं यूज करना हो तो 9810 लेंगे हम। इसके बाद पढ़ते हैं कि W का इफेक्ट, W के ऊपर इफेक्ट किस किस पैरामीटर का पड़ता है। देखो W में दो पैरामीटर है, किस किस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रो और जी के। दो पैरामीटर है, रो और जी। यहां पर W is equal to rho into G, directly proportional भी कह सकते हैं, W रो के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और G के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब रो की वैल्यू आपको पता है आगे दो पैरामीटर पे डिपेंड करती है, किस पे, टेम्परेचर पे एंड प्रेशर पे। ये किस किस पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर एंड प्रेशर पे। अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं, हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था कि अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज होता है, और वॉल्यूम इंक्रीज होता है तो density डिक्रीज होती है। इसका मतलब density डिक्रीज होती है। और W density के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब W भी डिक्रीज करेगा। अगर density डिक्रीज कर रही है तो W भी डिक्रीज करेगा। अब दूसरी बात, दूसरी, दूसरा पैरामीटर है प्रेशर। हमने पढ़ा था कि अगर प्रेशर इंक्रीज करते हैं, प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, और वॉल्यूम डिक्रीज होने की वजह से density इंक्रीज होगी, यानी कि प्रेशर इंक्रीज होने की वजह से density इंक्रीज हो रही थी। और W डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है density के, यानी कि density अगर इंक्रीज होगी तो इसका मतलब W भी इंक्रीज होगा। तो हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाने से W की वैल्यू डिक्रीज होती है और प्रेशर बढ़ाने से W की वैल्यू इंक्रीज होती है। अब दूसरा पैरामीटर है G, जिस पे W डिपेंड कर रहा है, और G की वैल्यू क्या हमेशा सेम रहती है? या तो हो सकता है आपने पढ़ा हो, अगर नहीं भी पढ़ा हो है तो मैं बता देता हूं आपको कि G की वैल्यू सपोज ग्राउंड पे जो होती है, सपोज कर लेते हैं यहाँ पे 9.81 है। जैसे जैसे हम हाइट इंक्रीज करते हैं, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होती है, G की वैल्यू डिक्रीज होती है, G की वैल्यू डिक्रीज हो, होने लग जाएगी। और जैसे जैसे नीचे जाएंगे डेप्थ में, सपोज करो नीचे गड्ढा कर रहे हैं, नीचे की तरफ जा रहे हैं, जैसे जैसे नीचे जाएंगे वैसे वैसे भी G की वैल्यू डिक्रीज होती है, इंक्रीज नहीं होती G की वैल्यू, G की वैल्यू डिक्रीज होती है। दूसरी चीज, जी की वैल्यू इक्वेटर पे अलग होती है और पोल पे अलग होती है। जी की वैल्यू डिफरेंट होती है इक्वेटर पे और पोल पे। तो दोनों चीजें जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे जी की value different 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 आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो एक वर्ड चूज कर लेते हैं कि जी की वैल्यू किस पे, जी की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है। एक्चुअल में जी की वैल्यू लोकेशन पे डिपेंड करती है, यानी कि जैसे ही लोकेशन चेंज होगी जी की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो जी की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है? लोकेशन पे। अगर जी की वैल्यू लोकेशन पे डिपेंड करती है तो यानी कि डब्ल्यू भी लोकेशन पे डिपेंड करता है। बट जनरली, जनरली हम इसको 9.81, सॉरी, हाँ, जी की वैल्यू हम जनरली क्या लेते हैं, 9.81 ही लेते हैं। तो ये हो गया आपका specific weight या weight density के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ते हैं। तो दोस्तों अब पढ़ते हैं third property, specific volume. Specific volume होता है it is the ratio of volume of fluid to the mass of fluid. कभी-कभी थोड़ा बहुत इसका यूज हो जाता है, इसको थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। वॉल्यूम की यूनिट, इसकी यूनिट देख लेते हैं। वॉल्यूम की यूनिट होती है मीटर क्यूब और मास की यूनिट होती है केजी। अब mass per unit volume density था और ये क्या है, वॉल्यूम पर यूनिट मास। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन बाय, अगर वॉल्यूम को हम नीचे ले आए तो ये हुआ मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो मास पर यूनिट वॉल्यूम क्या था, density. तो इसको हम वन बाय रो भी लिख सकते हैं, वो स्पेसिफिक वॉल्यूम को वन बाय रो भी लिख सकते हैं। ये यूनिट हुई, डायमेंशन भी लिख सकते हैं इसका। डायमेंशन मास की पावर क्या है, माइनस वन, और लेंथ की पावर क्या है, सॉरी लेंथ की पावर है थ्री। अब लेंथ ऊपर आ गया तो लेंथ की पावर पॉजिटिव और मास की पावर नेगेटिव। तो ये हुआ स्पेसिफिक वॉल्यूम के बारे में। ये हमने कुछ प्रॉपर्टी अभी पढ़ी है, बाकी प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.